नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों अब राजा बनने का शमे आ गया दोसों अब शेंगाशन पर बैठ कर आप राज करोगे क्यों दोसों गरहों की चाल में परिवर्तन हो चुका है दोसों अब आपके नशिब में आपके हक का धना चुका है जिह ये दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं शकता जिहां दोसूं द्रशल दोस्हुजं आप शभी को बतादे कि आने वाली शात दिनों का शमय आंप शभू के जीवन काल के लिए जीवन काल की शब्सें बड़ी और शब्सें महत्पुण शमय शाविद होगा जिहां यश्में गरहों में जो भी बड़े बदलाव होने वाले हैं दोस्टों शुन कर आपको आँखों पर यकिन नहीं होगा लेकिन दोसों जो जो बड़े बदलाव होने वाले हैं कि दोस्तों आप शबी को बता दे कि जो शपने आपने कभी शपने में भी नहीं सोचे थे दोस्तों वेशबक कारिप अब आप शबी के जुनकाल में होने वाले हैं जियां दोसों धन की देवी माता लक्षमी अब आप शेप प्रशन्य हो चुकी है अब आप शेवी के जुनकाल में धन की बहुचार होने वाली है जिनसे दोसों आप शेवी का जीवन बदलने में अब विलम नहीं होगा शादी शाद दोसनों आप शेवी को बता दे कि अब आपके जुनकाल में जो मोड आने वाले हैं जो बड़े बदलाव होने वाले हैं दोसों इन शमय में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा उश्य होंगे वरना दोसनों जितना ही तेजी से आप उपर लेते हैं अगर आप आज के इस वीडियो को सुरू से अंतर तक बिना श्कीप के देख लेंगे तो दोस्तों आपके जुनकाल में आपको राजा बनने शे कोई रोक नहीं शक्ता जिहादोसों शादी साथ आपको बता दें कि मातालक्षमी का भी एश्या किर्प आपको को देगा जिहां दोस्तों उस्चे पहले दोस्तों जो भी मातालक्षमी के शुझटे भी भगते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा OST जरूर है किजिएगा और दोस्तों कमैंड बोख में शुकर मालक्षमी का रश्मरन कर लिजए उसी नल आप चैनल पर भी नए हैं त ऑछी और बहुत एमिंफंए जित दोस्थों आप शपी के लिए बहुत उच्छा होगी दोसों ये बातें आप ही कि के मन में एक बहुत एच्छा उत्तर आपको देगा जिन से आपको को बहुत ही अच्छा खुशी होगी जिए दोस्तों आप शीगों बता दें कि दोस्तों सिकंदर ने आधी दुनिया जीत ले थी पर जब मरा तो तीन एक छा थी पहला जिन हकीमों ने उनका इलाज किया वो श्रब जनाजे को कांधे दे क्यों ताकि श्रब को पता चल जाए कि हकीम भी मरनेशे रोक नहीं शकते दुसरा जनाजे की रह में वो शारी दौलत बिछा दी जाए जो उसने जिंदगी भर इकटा करी क्यों ताकि श्रब जान ले जब मौत की घड़ी आती है तब ये दौलत भी किशी काम का नहीं होता तिश्रा उसकी मौत के बाद जब उसका जनाजा निकले तो उसके दोनों हाथ बाहर लटकाये जाए क्यों ताकि शब को मालम हो इंशान खाली हाथ आया है और खाली हाथ जाएगा जिहां दोसों तो दोसों आज का यहाग्यान अगर आपको शमझ में आई हो इनमें श्रचाई लगी हो तो दोसों वीडियो को एक प कौन कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं कौन कौन से बड़ी खुशकबरी आपको मिलने वाली है शादी दोसों कौन से विशेस बातों का आपको ध्यान रखना होगा ताकि दोसों आप शिब के जुनकाल में जो खुशकबरी माता लक्षमी आपको देने वाले हैं दोस देगर हैना मित्रों और श्रयों के बीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छवी और इधिक निक्रियेगी दोस्तों जीवन के प्रतिष्षकार्तमक दिश्चिकों आपको महांशिक रूप से और सारी रूप से तोनों रूप से स्वस्त रखेगा इसको जो भी ख्रत पुरोत करते शमय कागजदों की अच्छी तरह से जांच करवा लें यह आपके भुष्ष के लिए बैतर होंगे इसको प्रादी दोस्तों यह शमय आपके लिए आपको बता दें कि आपके वीचारी आपके दूस्मर मने रहेंगे हर किशिवेक्ति के बारे में नकार्तमक होना आपको अपने ही अंदर नकार्तमकता भी दिखा शकता है दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों को बदलने का जिद और किशिवी रिलेसंसिप को खराब होने के लिए दूसरों को जमेदार ठाराना आपको पेरिवेक्तियों को से दूर कर रहा है द परस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर रही है दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमन्दी कोई सुप सुचना भी यश्में घर में मिल सकता है जिससे उत्सा भरा महल भी रहेगा शाथी दोस्तों किसी अटके हुए काम को पुरा करने में भी यश्में आप सक्चम बदा दें कि किसी भी योजना को बनाने से पहले उस पर भली बाती विचार अवश्च कर लें बहतर होगा कि दोस्तों घर के सब्सक्राइश की सलाह आप जरूर ले लें दोस्तों पेसे के मामले में किसी भी पर भी यश्में विश्वास ना रखें खुद पर ही और पिर दारों दोवारा आप जो है खुद को तकलिफ दे रहे हैं इसलिए दोस्तों रोजमर्रा की जिन्दगी से थोड़ा ब्रेक लेकर फिर अपने लक्ष को बारे में सोचना आपके लिए अच्छा रहेगा इसको ब्राहन दोस्तों यह श्में आपकरीश सुनोंगी आपको बता दोस्तों अगर घर या फिर वहां शुमंदी खरेदारी की यह जना बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है इसको प्राहन दोस्तों यह श्में प्रंदू कभी-कभी आपकी विचारों में वहम या फिर संकीनता जैसे नकारत्मक बातें आपके परिवार के लोगों के लिए प्रिशानी का कारण बढ़ सकती है तो दोस्तों सबसे खास इस बात पर आप ध्यान रखें अपने वहईवार और विचारों में बदलाव लाने के लिए कुछ आत्में चिंतन भी आप यह श्में करें इसको प्राहन दोस्तों आपको अपनी ग पर दुस्तों पेश्य काहुस करना कुछ दिनों के लिए आपको शमयों के लिए नौ average टाल्थे तो आपके लिए preserve हूंगे इसको प्रांतम छुपन आपको बदादें аपको शमयों गें दोस्तों अनुकुल रहने वाली है इसको प्रांदोस्तों जो है अपने शवाव अपिल विचारों को शकार्टों बना कर रखें कभी कभी आपका संक्राणों शवाव दूसरों के लिए प्रिशानी का कारण भी बच रखता है यह अवर के बेकार की तुदियों में शमी नश्ट ना करक अपने केरियर शमन्दी युजनाओं पर ध्यान फोकस करें इसलिए आपके भष्ष के लिए बहतर होंगे इसको प्रांदोस्तों यश्म में आपके लिए जुमोंगे आपको बता दें कि आपके दोवरा किये गए कामों के बारे में दूसरों के दोवरा प्रश्मशा मिलने कि अपक्षा रखना आपके लिए तकलिफ दायक हो रहा है इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा यश्म प्राप्त करने की सोच रखकर आगे बढ़ें दोस्तों आपको आपके अंदर की सच्चाई और काम के परतिर निष्टा को आगे बढ़ाना चाहिए इस रिटेल की अपक्षा होल सेल कारे ज्यादा शपल रहेंगे यश्म में ऑफिस का महल जो है बहुत शांती पूर्ण रहेगा इसको प्राप दोस्तों आपके केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यश्म कारी छेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो तुम बहतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने की अपेच्छा अभी वर्तमान पर यह अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशा व्यक्तियों को किसी ऑफिसियल कारी के लिए यातरा करनी पड़ सकती है इसको प्रांद दोस्तों यश्म में आपके के निर्भिक ने पूरे हो जाएंगे दोस्तों कारेस्तलफर स्टाप की वेदियों पर ध्यान देना भी आपके लिए जरूरी होगा इसको प्रांद दोस्तों यह श्मिय आपके के लिए वायोसाह के लिए अपको बता दें कि बिजनस में अपने लक्ष की क्वैलेटी को अधि मजूद करने का समय होगा दोस्तों आपको बता दें कि यह शंपर्क शुद्र आपके भुष के लिए बहुत ही महत्पुर्ण शाब्ट होंगे तो दोस्तों इल्म पर जरूर ध्यान दें इसको प्राद दोस्तों यह अगर आपकी लब लाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों यह श्मे अपने वैस्त्यम समय में जुआ परिवार के लिए कुछ शमय निकलना आपके समन्नों को मदूर रखेगा तथा परिवार में भी खुश्याली भराव आतर हो रहेगा तो दोस्तों जरूर शमय निकाले इसको प्राद दोस्तों यह में आपके लब लाइप के जोगे बैदर होंगे एसको प्रान दोस्थे में आपके लव-लाइफ के लिए जम्हों कि आपको बता दें की पारीवर बातावरान शुकमई बना रहेगा तथा हर के सबष अदर्स आपस में प्रकुलत भी तथा खुश रहेंगे इसको प्राहत दोस्तों ये शमें आपके लव लाइफ के लिए शमें होगे दोस्तों आपको बता दें कि पती पदली दोनों ही वैस्ता की वज़र से घर पर शमय नहीं दे पाएंगे प्रन्तु घर का महौल जो एक खुशनमा बना रहेगा किशे भी परकार की चिंता ना करें इसको प्राहत दोस्तों ये शमें अगर आपकी स्वास त्याने सहत को लेकर बात करें तो दोस्तों अत्यदीक काम की वज़शे आपका चिर्षवाव हो है उनमें चिर्षड़ा पन हो शकता है दोस्तों मेट्रेशन या फिर योगा करना यश में आपके शमस्या का उचित निवारन होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्राहत दोस्तों यश में आपके स्वास के लिज़शन होंगे आपको बदा दें कि दूस्तों एलर्जी वह फिर खासी जुखाम की स्किती रहेगी, लपरवाई ना बरते, अपने स्वास्थ का ध्यान रखना यश्में आपके लिए आवश्व होंगे। रखें यह आपके स्वाथ लिए ही बहतर होंगी